देखिए, लिखने वाले अपनी तकदीर टूटी हुई कलम से भी लिख देते हैं, बाकी बहाने बनाने वाले लोगों की कमी नहीं है पूरी दुनिया में। देखिए, आज है 11 जुलाई और आज के वीडियो में टोटल 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों पर हम चर्चा करेंगे जो कि आपकी सभी परीक्षाओं के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो शुरू से लास्ट तक वीडियो में बने रहिए और इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप इसकी PDF फाइल भी डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आज के Current Affairs के PDF की लिंक और साथ में बहुत सारे और भी PDF हैं, सबकी लिंक आपको मिल जाएगी, वहाँ पे एक बार चेक कर लीजिएगा। और देखिए, जो लोग नए हैं वो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देंगे ताकि आने वाले सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन ऑटोमेटिक मिलते रहें और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। देखिए, आज का हमारा पहला प्रश्न है कि हाल ही में खबरों में रहा मिशन वात्सल्य किस केंद्रीय मंत्रालय के द्वारा लागू की गई योजना है? तो देखिए, मिशन वात्सल्य को महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने लागू किया था और जो आपका मिशन वात्सल्य है ये स्तनपान और शिशु सुरक्षा के लिए जो है काम करता है। देखिए, जो आपका मिशन वात्सल्य योजना है तो इसके नियम जो है ये 1 अप्रैल 2022 से पूरे भारत में लागू हो चुके हैं। और अभी हाल ही में इसके बारे में एक अपडेट ये मिली है कि जो आपका केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्रालय है इसने इस योजना के लिए दिशा निर्देश जारी किए हैं कि राज्यों को फंड मिशन वात्सल्य परियोजना अनुमोदन बोर्ड के माध्यम से जो है अनुमोदित किया जाएगा। और इसकी अध्यक्षता कौन करेगा? इसकी अध्यक्षता जो है महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के सचिव करेंगे। तो याद रखिएगा कि जो आपका मिशन वात्सल्य है ये महिला एवं बाल विकास मंत्रालय की एक योजना है और ये काम किसके लिए करता है? ये जो है स्तनपान और शिशु सुरक्षा के बढ़ावा देने के लिए जो है काम करता है पूरे भारत में। अगला कि हाल ही में किस राज्य को 300 मिलियन अमेरिकी डॉलर की विश्व बैंक के द्वारा वित्त पोषित स्कूली शिक्षा परियोजना के लिए मंजूरी मिल गई है? तो देखिए, अभी हाल ही में केंद्र सरकार ने छत्तीसगढ़ राज्य को 300 मिलियन अमेरिकी डॉलर की विश्व बैंक द्वारा वित्त पोषित एक स्कूली शिक्षा परियोजना को मंजूरी दी है। और जो केंद्रीय वित्त मंत्रालय है इसने बताया है कि जो हमारा आर्थिक मामलों का विभाग है, ठीक है, तो इसने इस परियोजना के लिए हाल ही में सैद्धांतिक मंजूरी दे दी है जिसे विश्व बैंक के द्वारा वित्त पोषित किया जाएगा। और देखिए, छत्तीसगढ़ राज्य की बात करें तो छत्तीसगढ़ की राजधानी क्या है? रायपुर है। गवर्नर हैं अनुसुईया उइके। छत्तीसगढ़ के चीफ मिनिस्टर हैं भूपेश बघेल और छत्तीसगढ़ की पॉपुलेशन कितनी है? 2.94 करोड़। और अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस स्थान पर बान ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी कॉन्क्लेव का आयोजन किया गया? तो देखिए, बान एक प्लेस है जो कि जर्मनी में स्थित है और जर्मनी के बान में अभी हाल ही में ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी कॉन्क्लेव का आयोजन किया गया था। आइए इस कॉन्क्लेव के बारे में पूरी डिटेल में जान लेते हैं, ध्यान से सुनिएगा, एक एक लाइन जो है यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। देखिए, जो आपका ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी कॉन्क्लेव अभी हाल ही में जर्मनी के बान में आयोजित किया गया था, ये मुख्य रूप से जंगली प्रजातियों के सतत उपयोग पर केंद्रित है। और देखिए, इस कॉन्क्लेव के दौरान जंगली प्रजातियों के सतत उपयोग पर आकलन नामक एक रिपोर्ट जारी की गई।
और देखिए इस रिपोर्ट में जंगली प्रजातियों के विविध उपयोगों और उनसे जुड़ी प्रथाओं का विवरण शामिल है। और इन प्रथाओं में लॉगिंग, मछली पकड़ना, अवलोकन करना और स्थलीय पशु उपभोग इत्यादि शामिल है। और देखिए इस रिपोर्ट में जंगली प्रजातियों के सतत उपयोग का आकलन, माप और प्रबंधन करने के लिए उपकरणों और विविधों पर भी प्रकाश डाला गया है। और देखिए इसमें बेहतर तरीके से जंगली प्रजातियों के सतत उपयोग को नियंत्रित करने के लिए नीति विकल्पों की प्रभावशीलता के बारे में भी विचार किया गया है और ऐसी नीतियों में व्यापार और प्रोत्साहन शासन शामिल हैं। तो याद रखिएगा जो आपका ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी कॉन्क्लेव है ये कहाँ पे आयोजित किया गया था हाल ही में? जर्मनी के बॉन में। और ये कॉन्क्लेव मुख्य रूप से जंगली प्रजातियों के सतत उपयोग पर केंद्रित है। इतना याद रखेंगे आपका काम हो जाएगा। और देखिए जो आपका ये रिपोर्ट जारी किया गया इसका नाम क्या है? जंगली प्रजातियों के सतत उपयोग पर आकलन, ठीक है। तो इस रिपोर्ट में भारत के बारे में क्या बात कही गई है? देखिए इस रिपोर्ट में जो है बताया गया है कि भारत दुनिया भर में वन्य जीव संरक्षण पर सबसे सख्त कानूनों में से एक का पालन करता है। यानी कि भारत में जो वन्य जीव संरक्षण पर कानून बना है दुनिया के सबसे सख्त कानूनों में से एक है। और देखिए भारत में किसी भी वन्य जीव की हत्या पर, यानी कि कोई भी जंगली जानवर है उसकी हत्या पर एक गैर जमानती अपराध है ये। जैसे कि आपने देखा होगा कि काले हिरण का शिकार सलमान खान ने कर दिया गया था, उन पर केस बहुत लंबे समय तक चला। यानी किसी भी जंगली जानवर को आप वन्य जीव को नहीं मार सकते हैं, ये एक गैर जमानती अपराध है। यानी कि आप जो है अगर ऐसा करते हैं तो आपकी जमानत नहीं होगी, ठीक है। लेकिन जो ये रिपोर्ट बनाने वाले लोग थे, लेखक थे, उन लोगों का कहना है कि भारत को नियमों में संशोधन करने की आवश्यकता है, यानी कि इतने सख्त कानून नहीं बनाने चाहिए, क्योंकि कड़े नियम कुछ हद तक अच्छे होते हैं लेकिन कमज़ोर समुदाय को जोखिम में डालते हैं। और संवेदनशील समुदायों में आदिवासी या फिर वन संसाधनों पर निर्भर लोग शामिल हैं। मतलब इस रिपोर्ट के लेखकों का ये कहना है कि इतना सख्त कानून जो है ये बड़े लोगों के लिए ठीक है, वो पैसा दे के जेल से छूट जाएंगे, लेकिन जो छोटे लोग हैं, आदिवासी लोग हैं जो कि वन्य संसाधनों पर निर्भर करते हैं, उनके लिए ये कानून जो है ये खतरनाक है, क्योंकि वो पूरी तरीके से जंगल में रहते हैं आदिवासी समुदाय, और जंगल के संसाधनों पर वहाँ के जीव जंतुओं, जानवरों, पेड़ पौधों, वनस्पतियों, जड़ी बूटियों, इन सब पर निर्भर रहते हैं। तो उनके लिए थोड़ा सा जो है एक तरीके से कहा जाए बेनिफिशियल नहीं है। और अगला प्रश्न है कि 1 जुलाई 2022 को समाप्त हुए सप्ताह के दौरान भारत का विदेशी मुद्रा भंडार यानी कि इंडियाज फॉरेक्स रिजर्व जो है ये 5 अरब डॉलर की गिरावट के साथ कितना हो गया? तो देखिए 1 जुलाई 2022 को जो सप्ताह समाप्त हुआ है इसके दौरान जो भारत का विदेशी मुद्रा भंडार है इसमें 5 अरब डॉलर की गिरावट देखने को मिली है और इसी गिरावट के साथ ये जो है घटकर पाँच सौ अट्ठासी दशमलव तीन एक अरब डॉलर हो गया है।
देखिए, अगर आप किसी भी देश का विदेशी मुद्रा भंडार कैलकुलेट करना चाहते हैं तो आपको चार चीज़ें प्लस करनी पड़ेंगी कि उस देश का विदेशी मुद्रा संपत्ति कितना है, गोल्ड रिजर्व कितना है यानी कि सोने का रिजर्व कितना है, और इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के साथ एसडीआर कितना है, और इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के साथ जो है रिजर्व की स्थिति क्या है। इन चारों चीज़ों को प्लस करेंगे तो टोटल वॉल्यूम जो मिलेगा वही होगा उस देश का उस समय का तत्कालीन विदेशी मुद्रा भंडार। तो यह आंकड़ा किस कब का है? 1 जुलाई 2022 का है। देखिए, विश्व में सर्वाधिक विदेशी मुद्रा भंडार वाले देशों की सूची में भारत चौथे स्थान पर है और इस सूची में चीन पहले स्थान पर है, यानी सबसे अधिक विदेशी मुद्रा भंडार चीन के पास है और इस मामले में भारत अपना जो है चौथे स्थान पर है। और देखिए, एक देश है जो काफ़ी चर्चा में बना हुआ है जिसका नाम है श्रीलंका। वहाँ का विदेशी मुद्रा भंडार ही खत्म हो गया है। और देखिए, आप सभी की डिमांड पर मैंने अर्धवार्षिक अंक का PDF तैयार कर दिया है, जिसमें जनवरी से लगाए जून तक के टोटल 1800 Current Affairs आपको मिलेंगे। तो इस PDF को आप परचेज कर सकते हैं और पूरे छः महीने के PDF को एक साथ प्राप्त कर सकते हैं केवल पचपन रुपये में। तो इसको आप डाउनलोड कर लीजिएगा। इसमें देखिए पूरे डिटेल में सारे Current Affairs को मैंने जो है इसमें कलेक्ट किया है, यानी कि आपका एक भी पॉइंट कोई भी छूटने वाला नहीं है। और छः महीने का रिवीजन मतलब हो गया कि देखिए किसी भी परीक्षा में आजकल पिछले छः महीनों के प्रश्न पूछे जा रहे हैं, तो पिछले छः महीने में जितने भी Current Affairs थे सब डिटेल में मैंने बताया इस वीडियो में, PDF में। तो इसको परचेज जरूर कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक दी गई है। और पांचवा प्रश्न कि हाल ही में किस संस्थान ने ग्लोबल फाइंडेक्स डाटाबेस 2021 जारी किया? तो देखिए, ग्लोबल फाइंडेक्स डाटाबेस 2021 को विश्व बैंक ने हाल ही में जारी किया है। और इस डाटाबेस में क्या बताया गया है? देखिए, इस डाटाबेस में बताया गया है कि दुनिया भर में खाते के स्वामित्व में वृद्धि हुई है, यानी कि जो बैंक अकाउंट है दुनिया भर में जो है बैंक अकाउंट खोलने वाले लोगों में वृद्धि हुई है। और इस रिपोर्ट के अनुसार आज चार वयस्कों में से तीन के पास वित्तीय खाता है और इसके बावजूद 1.4 अरब वयस्कों के पास कोई बैंक खाता नहीं है पूरी दुनिया में। और देखिए, इस रिपोर्ट में यह पाया गया है कि पुरुषों की तुलना में महिलाओं के पास बैंक रहित होने की अधिक संभावना है, यानी कि जो आ, सबसे अधिक बैंक अकाउंट किसके पास है? पुरुषों के पास है और महिलाओं के पास बहुत कम बैंक अकाउंट है पूरी दुनिया में। और देखिए, सत्तर प्रतिशत वयस्कों ने अपने खाते का उपयोग नगद प्रबंधन के लिए किया है और लगभग आधे वयस्कों ने पैसे बचाने के लिए अपने खाते का इस्तेमाल किया और आधे वयस्कों ने पैसे उधार लेने के लिए इसका इस्तेमाल किया है। ये सारी बातें ग्लोबल फाइंडेक्स डाटाबेस 2021 रिपोर्ट में कही गई हैं, जो कि विश्व बैंक ने हाल ही में जारी किया है। और छठवां प्रश्न कि हाल ही में किस कंपनी ने स्टार्टअप स्कूल इंडिया पहल लॉन्च किया? तो देखिए, स्टार्टअप स्कूल इंडिया पहल को गूगल ने लॉन्च किया है। देखिए, कोई भी पहल लॉन्च होती है किसी भी बड़ी कंपनी के द्वारा, मल्टीनेशनल कंपनी के द्वारा, तो वो चीज़ें आपको याद रखनी पड़ती हैं, वो चीज़ें एग्जाम में पूछी जाती हैं। स्पेशली गूगल जो भी चीज़ें लॉन्च करता है, साथ में माइक्रोसॉफ्ट, फेसबुक, एप्पल, तो ये चीज़ें पूछी जाती हैं। तो स्टार्टअप स्कूल इंडिया पहल क्या है? देखिए, गूगल ने गूगल फॉर स्टार्टअप पहल के हिस्से के रूप में स्टार्टअप स्कूल इंडिया को लॉन्च करने की हाल ही में घोषणा की है।
और जो आपका स्टार्टअप स्कूल इंडिया है, ये एक ऐसा मंच है जिसके तहत गूगल जो है ये निवेशकों, उद्यमियों और प्रोग्रामर्स को एक साथ लाएगा और छोटे शहरों के स्टार्टअप को बातचीत करने और उनसे सीखने का अवसर प्रदान करेगा। देखिए, गूगल का लक्ष्य है, टारगेट है पूरे भारत में इस कार्यक्रम के साथ कम से कम दस हज़ार स्टार्टअप तक जो है पहुंच बनाना। तो स्टार्टअप स्कूल इंडिया पहल जो है गूगल ने हाल ही में लॉन्च किया है। और गूगल की बात करें तो इसके सीईओ कौन है? सुंदर पिचाई। और गूगल की स्थापना 4 सितंबर उन्नीस सौ अंठानवे को हुई थी और गूगल का मुख्यालय आपका जो है अमेरिका के कैलिफोर्निया में स्थित है। सातवां की इलैया राजा जिन्हें हाल ही में राज्यसभा के लिए मनोनीत किया गया, ये किस क्षेत्र में एक प्रतिष्ठित व्यक्ति हैं? तो देखिए, जो आपके इलैया राजा हैं ये एक संगीतकार हैं, मैंने आपको बताया भी था। लेकिन एक चीज़ छूट गई थी कि कौन से ये देखिए अभी हाल ही में चार लोगों को जो है राज्यसभा के लिए मनोनीत किया गया है। ये मैं बताना भूल गया था कि वो चारों लोग जो है किस राज्य से हैं। ये चीज़ एग्जाम में अगर पूछ ली जाएगी तो आप लटक जाएंगे। खैर मैं लटकने नहीं दूंगा, कोई चीज़ अगर छूट जाती है तो उसको, उस प्रश्न को फिर से मैं एक दो दिन बाद अपडेट कर देता हूँ। तो फिर से मैं इसको अपडेट कर रहा हूँ, ध्यान सुनिएगा। देखिए, जो आपके इलैया राजा हैं ये एक जो है दिग्गज संगीत निर्देशक हैं, यानी कि म्यूजिक डायरेक्टर हैं, ठीक है। और साथ में जो आपकी पीटी उषा हैं, ठीक है, पीटी उषा एक एथलीट हैं, आपको पता ही होगा, इनको भारत की उड़न परी कहा जाता है। और जो आपके बी विजेंद्र प्रसाद हैं, ये एक फिल्म पटकथा लेखक हैं। और एक आध्यात्मिक नेता जिनका नाम है वीरेंद्र हेगड़े, इन चारों को जो है राज्यसभा के लिए हाल ही में मनोनीत किया गया है। देखिए, पीटी उषा की बात करें तो ये केरला से बिलोंग करती हैं, केरल की निवासी हैं। इलैया राजा ये जो है ये तमिलनाडु से बिलोंग करते हैं, ये एक संगीतकार हैं, म्यूजिक डायरेक्टर हैं। वीरेंद्र हेगड़े जो है ये कर्नाटका से बिलोंग करते हैं। वीरेंद्र हेगड़े के बारे में मैंने बताया कि जो आपके वीरेंद्र हेगड़े हैं ये जो है एक आध्यात्मिक नेता हैं, ठीक है, यानी कि स्पिरिचुअल लीडर हैं, ठीक है। और जो आपके विजयेंद्र प्रसाद हैं ये क्या है, विजयेंद्र प्रसाद जो है एक पटकथा लेखक हैं फिल्मों के, ठीक है, और ये आंध्र प्रदेश से बिलोंग करते हैं। तो ये डिटेल में इतना नोट कर लीजिए, बस इतना ही नोट करना है आपको। और यहीं से आपको कम से कम जो है चार से पाँच प्रश्न, आठ प्रश्न बन सकते हैं। अगर मैं प्रश्न बनाऊं तो आठ प्रश्न आपके बन जाएंगे इतने ही डाटा से। अगला है कि आरबीआई के उदारीकृत मानदंडों के अनुसार स्वचालित मार्ग के तहत बाहरी वाणिज्यिक उधार यानी कि एक्सटर्नल कॉमर्शियल बारोइंग की जो नई सीमा है ये क्या निर्धारित की गई है? तो देखिए, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के उदारीकृत मानदंडों के अनुसार स्वचालित मार्ग के तहत बाहरी वाणिज्यिक उधार यानी कि एक्सटर्नल कॉमर्शियल बारोइंग की जो नई सीमा है ये 1.5 बिलियन अमेरिकी डॉलर जो है निर्धारित की गई है।
देखिए, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की बात करें तो इसकी स्थापना 1 अप्रैल 1935 को हुई थी। इसका मुख्यालय मुंबई में है और आरबीआई के गवर्नर कौन है वर्तमान में? शक्तिकांत दास जी। नवा प्रश्न है कि विश्व के सा, साथ साझा की जाने वाली भारत सरकार की सभी डिजिटल परियोजनाओं के एकल भंडार का क्या नाम है? तो देखिए, विश्व के साथ साझा की जाने वाली भारत सरकार की सभी डिजिटल परियोजनाओं के एकल भंडार का नाम है इंडिया स्टैक ग्लोबल। ठीक है, देखिए अभी हाल ही में डिजिटल इंडिया वीक जो कि आपके गुजरात के गांधीनगर में आयोजित किया गया था, तो वहाँ पर जो है जो समारोह था उसके हिस्से के रूप में इंडिया स्टैक नॉलेज एक्सचेंज पर एक वर्चुअल कार्यक्रम आयोजित किया गया। देखिए, जो आपका इंडिया स्टैक डॉट ग्लोबल है, इसको प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा लॉन्च किया गया था हाल ही में, जो कि स्टैक पर सभी प्रमुख परियोजनाओं का एक एकल भंडार है। और भारत सरकार ने आधार, डिजी लॉकर के CoWIN platform, government e market plus और Ayushman Bharat digital health mission सहित कई ई गवर्नेंस टूल्स को दुनिया के साथ साझा करने का फैसला किया है इस प्लेटफॉर्म पर इंडिया स्टैक डॉट ग्लोबल पर। और दसवां प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य ने नैरोबी मक्खियों के संपर्क में आने के बाद 100 छात्रों में त्वचा संक्रमण की सूचना मिली है? देखिए, नैरोबी मक्खियाँ ये कुछ इस प्रकार से दिखती हैं, लग रहा है कोई चींटी वगैरह है, लेकिन ये एक मक्खी है। और इसके संक्रमण के कारण अभी हाल ही में सिक्किम में जो है त्वचा संक्रमण हो गया इसके कारण जो है, और लगभग 100 छात्रों में त्वचा संक्रमण की सूचना मिली है नैरोबी मक्खियों के कारण। देखिए, हाल ही में मामला जो है ये पूर्वी सिक्किम के मतीझर में देखा गया, जो वहाँ पर स्थित सिक्किम मणिपाल प्रौद्योगिकी संस्थान यानी कि एस एम I T है। तो जो आपका सिक्किम के मतीझर में स्थित सिक्किम मणिपाल प्रौद्योगिकी संस्थान है, वहाँ के 100 छात्रों में त्वचा संक्रमण की हाल ही में सूचना मिली है। और देखिए, जो आपकी ये नैरोबी मक्खियाँ हैं, इनके संपर्क में आने के बाद इस संक्रमण की सूचना मिली है और काफ़ी संवेदनशील भी है। देखते हैं इसका क्या उपचार होता है। ठीक है, तो ये थे आपके आज के सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न। और अब हम बात करेंगे आज के सभी क्वेश्चन अपडेट पे। देखिए, आज क्वेश्चन अपडेट का पहला प्रश्न है कि जी ट्वेंटी के नए शेरपा कौन बने, बताइए जल्दी से। और अगला है कि हाल ही में कि स्वतंत्रता सेनानी गांधीवादी नेता का निधन हो गया है, नाम बताइए। नहीं पता तो कल का वीडियो देखिए, इसको रिवाइज कर डालिएगा। और तीसरा प्रश्न है आपके लिए कि हाल ही में रक्षा मंत्रालय ने कितने निजी क्षेत्र के बैंकों को विदेश में सैन्य उपकरणों की खरीद के लिए वित्तीय सहायता की पेशकश करने की अनुमति दी, बताइए। चौथा है कि हाल ही में किसे 2022-23 के लिए भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष पद के लिए नामित किया गया, बताइए। और पांचवा है कि getting the bread the Gen Z way to success नामक पुस्तक की लेखिका कौन है, बताइए।
और अब हम बात करेंगे कल के पूछे गए सभी क्वेश्चन के सही उत्तरों की। देखिए का पहला प्रश्न है कि विश्व किस्वाहिली भाषा दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए इसको हम सात जुलाई को मनाते हैं। दूसरा था कि हाल ही में जापान के किस पूर्व प्रधानमंत्री की नारा शहर में भाषण देने के दौरान गोली मारकर हत्या कर दी गई? तो देखिए जापान के ये पूर्व प्रधानमंत्री थे शिंजो आबे। और तीसरा था कि हाल ही में किसने ब्रिटेन के प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया? तो देखिए बोरिस जॉनसन ने हाल ही में ब्रिटेन के प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया था। और देखिए हाल ही में संजीव पुरी को जो है भारतीय उद्योग परिसंघ का उपाध्यक्ष बनाया गया था। और देखिए हाल ही में जो है centre for monitoring Indian economy report जारी की गई, जिसके अनुसार हरियाणा राज्य में बेरोजगारी दर सबसे अधिक है, यानी कि सबसे अधिक बेरोजगार किस राज्य में है? हरियाणा में। और इस रिपोर्ट के बारे में डिटेल में जानना है तो परसों का वीडियो देख के जो है आप उसको रिवाइज कर सकते हैं, क्योंकि ये डाटा बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है।